यह कोरोना वायरस है साहब, बहुत कुछ सिखाकर जाएगा, अपने और गैरों का फ़र्क बताकर जाएगा। राम गोपाल जी एक रिटायर अध्यापक हैं। सुबह दस बजे तक ये एकदम स्वस्थ प्रतीत हो रहे थे। शाम के सात बजते बजते तेज बुखार के साथ साथ वे सारे लक्षण दिखाई देने लगे जो एक कोरोना पॉजिटिव के अंदर दिखाई देते हैं। परिवार के सदस्यों के चेहरे पर खौफ साफ दिखाई पड़ रहा था। उनकी चारपाई घर के एक पुराने से बाहरी कमरे में डाल दी गई, जिसमें इनके पालतू कुत्ते मार्शल का बसेरा था। रामगोपाल जी कुछ साल पहले एक छोटा सा घायल पिल्ला सड़क से उठाकर लाए थे और अपने बच्चे की तरह पालकर इसको नाम दिया था मार्शल। इस कमरे में रामगोपाल जी और उनके चारपाई और उनका प्यारा मार्शल था। दोनों बेटे बहुओं ने दूरी बना ली और बच्चों को पास ना जाने का निर्देश दे दिया था। सरकार द्वारा जारी किए गए नंबर पर फ़ोन करके सूचना दे दी गई। अब यह खबर मोहल्ले भर में फैल चुकी थी, लेकिन मिलने कोई नहीं आया। साड़ी के पल्लू से मुंह लपेटे हुए, हाथ में छड़ी लिए पड़ोस की कोई एक बूढ़ी अम्मा आई और रामगोपाल जी की पत्नी से बोली, अरे कोई इसके पास दूर से खाना ही सरका दो, वे अस्पताल वाले तो इसे भूखे को ही उठाकर ले जाएंगे। अब प्रश्न ये था कि उनको खाना देने के लिए कौन जाए। बहुआ ने खाना अपनी सास को पकड़ा दिया। अब रामगोपाल जी की पत्नी के हाथ थाली पकड़ते ही कांपने लगे, पैर मानो खूंटे से बांध दिए गए हों। इतना देखकर वह पड़ोसन बूढ़ी अम्मा बोली, अरे तेरा तो पति है, तू भी अब इससे किनारा करने लगी, मुंह बांध के चली जा और दूर से थाली सरका दे, वो अपने आप उठाकर खा लेगा। सारा वार्तालाप रामगोपाल जी चुपचाप सुन रहे थे। उनकी आंखें नम थी और कांपते होठों से उन्होंने कहा कि कोई मेरे पास ना आए, भूख मुझे है नहीं। इसी बीच एम्बुलेंस आ जाती है और रामगोपाल जी को एम्बुलेंस में बैठने के लिए बोला जाता है। रामगोपाल जी घर के दरवाजे पर आकर एक बार पलटकर अपने घर की ओर देखते हैं। पोती पोते प्रथम तल की खिड़की से मास्क लगाए दादा को निहारते हुए और उन बच्चों के पीछे सर पर पल्लू रखे उनकी दोनों बहुएं दिखाई पड़ती हैं। घर के दरवाजे से हटकर बरामदे में दोनों बेटे काफ़ी दूर अपनी माँ के साथ खड़े थे। विचारों का तूफान रामगोपाल जी के अंदर उमड़ रहा था। उनकी पोती ने उनकी तरफ हाथ हिलाते हुए टाटा और बाय बाय कहा।
एक क्षण को उन्हें लगा कि जिंदगी ने अलविदा कह दिया है। रामगोपाल जी की आंखें लबलबा उठी। उन्होंने बैठकर अपनी घर की देहरी को चूमा और एम्बुलेंस में जाकर बैठ गए। उनकी पत्नी ने तुरंत पानी से भरी बाल्टी घर की उस देहरी पर उलट दी जिसको रामगोपाल जी अभी चूम कर गए थे। इसे तिरस्कार कहो या मजबूरी, लेकिन यह दृश्य देखकर कुत्ता भी रो पड़ा और उसी एम्बुलेंस के पीछे पीछे हो लिया जो रामगोपाल जी को अस्पताल लेकर जा रही थी। रामगोपाल जी अस्पताल में चौदह दिनों के ऑब्जर्वेशन में पीरियड में रहे। उनकी सभी जांच सामान्य थी। उन्हें पूर्ण स्वस्थ घोषित करके छुट्टी दे दी गई। जब वह अस्पताल से बाहर निकले तो उनको अस्पताल के गेट पर उनका कुत्ता मार्शल बैठा दिखाई दिया। दोनों एक दूसरे से लिपट गए। एक की आंखों से गंगा तो दूसरे की आंखों से यमुना बही जा रही थी। जब तक उनके बेटे गाड़ी लेकर उन्हें पहुंचते तब तक वो अपने कुत्ते को लेकर किसी दूसरी दिशा में निकल चुके थे और उसके बाद वो कभी दिखाई नहीं दिए। आज भी उनके फ़ोटो के साथ उनकी गुमशुदगी की खबर है छपी है। अखबार में लिखा है कि सूचना देने वाले को चालीस हज़ार का इनाम दिया जाएगा। चालीस हज़ार, जी हाँ, इतनी ही तो मानसिक पेंशन आती थी उनकी, जिसको वो परिवार के ऊपर हंसते गाते उड़ा दिया करते थे। एक बार रामगोपाल जी की जगह समय को खड़ा करो और कल्पना करो इस कहानी में किरदार आप हो तो आपका सारा अहंकार और सब मोह माया पल भर में ख़त्म हो जाएगी। जीवन में कुछ नहीं है, जीवन एक सफ़र है और मौत उसकी मंजिल है। मोक्ष का द्वार कर्म है और यही सत्य है। धन्यवाद दोस्तों, इसी तरह की और वीडियो के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।